तो आगे बढ़ते हैं, हम 64 तक पहुँच गए हैं, हाँ 64 तक पहुँच गए हैं। आगे के श्लोक देखते हैं। देखो, संसार की जो समस्त शक्तिमत्ता परमेश्वरी की ही परम सत्ता की देन है। जो भी शक्ति दिखेगी इस संसार में, सारा ईश्वरी परमेश्वरी से द्वारा ही चलायमान है। प्रत्येक प्राणी की आभा, प्रत्येक प्राणी की शोभा, प्रभा या प्रतिभा किसी में भी उसी पराशक्ति का ही प्रतिरूप परिलक्षित होता है। हम किसी वस्तु को देखते हैं तो देखने वाली आँखों को सूर्य से ज्योति मिलती है जो देखने की क्षमता प्रदान करती है। आपके आँख में अग्नि तत्व है, वो सूर्य की ज्योति है, तभी आप देख पाते हैं। हमारी वाणी से कोई बात निकलती है तो बोलने वाली जीभ को भीतर से ज्वाला मिलती है, तो उसे बोलने में सक्षम बनाती है। उसको तो ऊर्जा चाहिए ना, ध्वनि भी ऊर्जा है। अब किस आ, माइक में बोलते हैं, अभी मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ ध्वनि से, अब उसको क्या करते हैं, ये मशीन क्या करते हैं, लैपटॉप का क्या, इसको रिसीव करके उसको इलेक्ट्रिक सिग्नल में उसको कन्वर्ट करती है, है कि नहीं? फिर उसको प्रोसेस होके वो इंटरनेट द्वारा फिर आप तक पहुँच रहा है। फिर आपके मशीन में क्या हो रहा है, उसको फिर से इलेक्ट्रिक सिग्नल्स में कन्वर्ट करके फिर से ध्वनि के रूप में कन्वर्ट कर रहे स्पीकर में। तो ये वाणी भी एक ऊर्जा है। तो जीभ से शब्द निकालने के लिए, वाणी निकालने के लिए बल चाहिए, ज्वाला भीतर से भी ज्वाला जो है वो उसी से बोलने में सक्षम बनाती है। अगर हम किसी बात पर सोचते हैं तो सोचने वाले मन को भीतर का चंद्रमंडल सोचने की शक्ति प्रदान करता है। इस प्रकार शरीर के भीतर जो तेज है वही बाहर सूर्य, चंद्रमा और अग्नि के रूप में विद्यमान है। कल जैसे मैंने बोला था आपको, अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी, ऊर्जा के मूल स्रोत यही है, सूर्य, चंद्रमा और अग्नि। तो शरीर के भीतर जो तेज है वही बाहर सूर्य, चंद्रमा और अग्नि के रूप में विद्यमान है। इस भीतरी और बाहरी तेज का एक मूल आधार है जिसे हम पराशक्ति कह सकते हैं। इसी को महात्रिपुर सुंदरी कहकर श्री माता की ज्योतिर्मय मूर्ति त्रयी की ओर संकेत किया गया है। इन तीन मूर्तियों में अग्नि और चंद्रमा की ज्योति का वर्णन अभी हमने कर लिया कल। अब अगले श्लोक में सूर्य प्रभा का वर्णन आरंभ किया जाता है। सिक्सटी फाइव, पैंसठ नंबर का श्लोक।
भानुमंडल मध्यस्था भैरवी भगमालिनी, पद्मासना भगवती पद्मनाभ सहोदरी। भानुमंडल के बीच में पद्मा, भानु माने सूर्य, भानुमंडल के बीच में पद्मासन लगाए बैठी भगवती भय को भी भयभीत करने वाली भैरवी की भांति सबको अभय प्रदान करती है। भैरवी का अर्थ क्या होता है? भय को भी भयभीत करने वाली। सूर्य से ही नेत्रों को ज्योति मिलती है और नेत्र हृदय में विश्राम करते हैं, इसलिए हृदय सूर्य मंडल का प्रतिरूप है। हमारा जो हृदय है वो सूर्य मंडल का एक प्रतिरूप, भीतरी सूर्य मंडल। यही अनाहत चक्र का भी स्थान है। हृदय से निकलने वाली 101 नाड़ियों में तीन नाड़ियां प्रधान है, जिनको ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना कहा जाता है। ये तो आपने सुना ही होगा। ईड़ा माने जो राइट साइड में सूर्य की नाड़ी, और लेफ्ट साइड का जो नाड़ी है वो पिंगला जो चंद्रमा की है, और बीच में जो है वो सुषुम्ना जो अग्नि के संचार का मार्ग है। यही नाड़ियां सूर्य, चंद्र और अग्नि के संचार मार्ग है। बीच की सुषुम्ना को संतुलित करने वाली दोनों नाड़ियों में एक सूर्य नाड़ी है राइट साइड में और दूसरी चंद्र नाड़ी है लेफ्ट साइड में। इन्हीं की गतिशीलता का नाक के दोनों रंध्रों से, दोनों छेदों से, दोनों नथुनों से निकलने वाले उच्छ्वास और निश्वास के माध्यम से प्रकट होती है। इन तीनों की सुषमा से शोभित होने वाली महात्रिपुर सुंदरी कभी काली, कभी लक्ष्मी और कभी सरस्वती का रूप धारण करती है। ये तीन शक्तियां तो है, तमस, रजस और सात्विक सत्व। इसी की तो नवरात्रि में इन्हीं की तो पूजा होती है। पहले तीन दिन तमस प्रधान काली को पूजते हैं, बाद में तीन दिन रजस प्रधान लक्ष्मी जी का, महालक्ष्मी का पूजन होता है, और फिर और लास्ट तीन दिन में सरस्वती जी का, है ना, सरस्वती जी का पूजन होता है, सत्व प्रधान। तो ये तीन शक्तियों से सारा संसार चल रहा है, हमारा जीवन भी इन्हीं से चल रहा है। आप ये मत समझना तमस, हमारे में तमस नहीं है। अगर तमस नहीं रहेगा तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, आपको नींद ही नहीं आएगी, परेशान हो जाएंगे आप। निद्रा आने के लिए तमस होना आवश्यक है।
बहुत ज्यादा कभी सत्व बढ़ जाता है या रजस बढ़ जाता है बहुत ज्यादा, उस दिन नींद ही नहीं आती, इसलिए तमस का स्थान है। ऐसे आपको कार्य करने के लिए कुछ भी कृत्य करना है, थोड़ा सा कोई वस्तु भी उठाना है, छोटा सा हाथ भी हिलाना है थोड़ा सा, उसके लिए रजस की आवश्यकता है। रजस नहीं है तो आप कार्य कर ही नहीं सकते। गति जो मिलती है वो रजस को। और शांति, आनंद, प्रेम, ये सब जो भाव है ये सत्व गुण से प्रकट होते हैं। तो तीनों शक्तियां विद्यमान है हमारे भीतर, तीनों आवश्यक है। अग्निकुंड में काली, चंद्रमंडल में लक्ष्मी और सूर्य मंडल में सरस्वती के रूप में विराजमान महालावण्यवती जैसे अंतरिक्ष को आलोकित करती है, वैसे अंतरंग को भी आलोकित करती है। आदित्य मंडल के अंतर्गत समस्त प्राणियों के प्राण निक्षिप्त रहते हैं। सूर्य की किरणों के द्वारा प्रतिदिन प्रातःकालीन प्राणों का संचार होता है और आंखों के जरिए दिल में पहुंच जाते हैं। अभी नया संशोधन है, आप भी इसके ऊपर थोड़ा सा पढ़ लेना। फोटो रिसेप्टर सेल्स जो रहते हैं ना, पौधों में, पत्तों में, वो क्या करते हैं, सूर्य की किरणें, सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करते हैं। वही सेल्स मनुष्य के, प्राणियों के आंखों में भी पाए गए हैं, जो सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करते हैं और ऊर्जा प्रदान करते हैं। कुछ लोग आपने सुना होगा जो बिना अन्न से भी जीते हैं। अभी हाल ही में एक महात्मा थे, उनका देहांत हो गया, अभी गुजरात में थे। वो ना, उन्होंने पूरे जीवन भर अन्न खाया ही नहीं, और मैंने सुना शायद जल भी नहीं पिया है उन्होंने। और कई दुनिया भर के लोग आते थे उनके ऊपर संशोधन करने के लिए, क्योंकि अमेरिका जैसे जगह से भी वैज्ञानिक लोग उनके ऊपर संशोधन करने के लिए आए थे, क्योंकि उनको ये ढूंढना था कि ऐसी ये क्या विद्या है कि जिसके वजह से ये बिना अन्न से रह सकता है, ताकि वो विद्या हम अपनी सेना को दे सकते, क्योंकि कई बार ऐसा मौका आता है सैनिकों को भूखा रहना पड़ता है, कई दिनों तक खाने के लिए नहीं मिलता है, तो ऐसे कठिन परिस्थिति को वो मात दे सके, इसलिए सारे दुनिया भर के वैज्ञानिक पर कोई कई जगह कैमरे लगा के क्या क्या करके उन्होंने किया, लेकिन उसका कोई नतीजा निकला नहीं, कोई सक्सेस मिला नहीं इसमें।
तो ये बड़ा विशेष है। और आपको बता दूं, वो गुजरात के जो महात्मा थे ये देवी के भक्त थे, इस भी विशेषता है। शायद अंबाजी या कुछ तो नाम था उनका। माता जी के, माता जी जैसे रहते थे वो, नाक में नथुनी वगैरह पहन के, वो पूरा लाल कपड़े पहन के रहते थे। गूगल कर लेना, बहुत फेमस हुए उनको, कोई तो साधारण तो व्यक्ति थे नहीं वो। जगह जगह आपको उसके बारे में वर्णन तो मिल ही जाएगा। तो ये जो आंखों में है फोटो रिसेप्टर, वो सेल्स, वो क्या करते, सूर्य की ऊर्जा को ग्रहण कर सकते। इसीलिए सुबह सुबह जब सूरज निकलता है, सूर्योदय के समय सूर्य को देखना, वो ना अर्घ्य वगैरह देने का एक विधान है। संध्या वंदन में भी अर्घ्य देते हैं, नदी में नहाते समय भी अर्घ्य देते हैं सूर्य को। उस समय माने जितनी देर वो अंजलि का जल गिरता नहीं है, उतने देर तक हमने उसको देखना चाहिए उन सूर्य की तरफ। ज्यादा देर भी नहीं देखना, उससे कम भी नहीं देखना। तो वो स्वास्थ्यवर्धक होता है, तो सूर्य की ऊर्जा अपने भीतर लेके जाता है। तो सूर्य की किरणों के द्वारा प्रतिदिन प्रातः काल इन प्राणों का संचार होता है और आंखों के जरिए दिल में पहुंच जाती। इसीलिए आदित्य मंडल या भानु मंडल समस्त प्राणियों के प्राणों का अक्षय कोश है, जिसकी अध्यक्षता श्री माता ललिता स्वयं करती है। अक्षय, कभी क्षय न होने वाला कोश। वेदों में और उपनिषदों में आदित्य मंडल के अंतर्गत निवास करने वाले हिरण्यगर्भ का वर्णन मिलता है। इसी हिरण्यगर्भ को अपने गर्भ में धारण करने वाली हिरण्यमयी देवी का वर्णन करते हुए श्री सूक्त जो आता है लक्ष्मी के बारे में, उसमें विस्तृत है। ये श्री सूक्त इनको यह करिणी, हेममालिनी, सुवर्णाम और यष्टि कहता है। चार नाम आते हैं श्री सूक्त में इन्हीं के लिए, इसी से संबंधित। कौन से? यह करिणी, हेममालिनी, सुवर्णाम और यष्टि। चंद्रमंडल में विराजमान होने वाली चांद्री को इसी सूक्त में, इसी श्री सूक्त में पुष्करिणी, पद्ममालिनी, पिंगला और पुष्टि, ये चार नाम दिए हैं श्री सूक्त में। इन दोनों की तुलना बहुत ही रोचक और प्रेरक है। दोनों आर्द्र माने गीली किरणों से सुशोभित है, दोनों हिरण्यमयी माने सुनहली शोभा से अनुप्राणित है। हिरण्य माने सोना, सोने, सुनहरा। पर चंद्रमंडल की हिरण्यमयी लक्ष्मी पुष्टि प्रदान करती है, इसलिए पुष्करणी है, जबकि सूर्य मंडल की सुनहली किरणें प्राणियों को प्राण भी देती है और साथ साथ दंड भी।
शरीर में जो अनावश्यक और अतिरिक्त तत्व है उसको नष्ट करके जीवन को नियंत्रित करने के कारण और सुषमा को यह करिणी और यष्टि, ये दो नाम दिए गए हैं श्री सूक्त में। यह करिणी और यष्टि। यष्टि का मतलब दंड या छड़ी होता है। दंड भय को दूर भी करता है और पैदा भी करता है। भय दिखाने वाला ही भय को दूर कर सकता है। सूर्य का प्रखर तेज यही करता है, इसलिए अक्सर सूर्य को पिता और चंद्रमा को माता कहा जाता है। माता बच्चों का पालन पोषण करती है और पिता सही शिक्षा के माध्यम से उनको शुद्ध और प्रबुद्ध बना देता है। भानुमंडल के बीच प्रतिष्ठित भगवती भी इसी प्रकार प्राणियों को अभय प्रदान करती है, इसीलिए उनको भैरवी कहा गया है। देवी की जो भयंकर मुख मुद्रा है वह दुष्टों को भय दिखाने के दुष्टों को भय दिखाने के लिए और शिष्टों को अभय प्रदान करने के लिए है। संसार में जितना भी ऐश्वर्य है वह सब परमेश्वरी की देन है, इसलिए उनको भगमालिनी कहा गया है। भग का मतलब ऐश्वर्य, भाग्य और आधार है। भग का मतलब ऐश्वर्य, भाग्य, आधार। इसके अलावा बारह आदित्यों में एक भग भी है। बारह आदित्य है ना, उसमें ग्यारह रुद्र, बारह आदित्य, आठ वसु, कुल मिलाकर भग को प्रकाश, सौभाग्य और सौंदर्य का प्रतीक माना जा सकता है। इसी की माला धारण करने वाली माँ ललिता को भगमालिनी कहना बहुत ही समीचीन है। भगवती को यहाँ पद्मासना कहा गया है। अब पद्मासन एक ऐसा आसन है जिसमें मेरुदंड सीधा रहता है। मेरुदंड माने आपका रीढ़ की हड्डी। मेरुदंड के मार्ग से चलने वाली ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना नाम की तीनों नाड़ियां अपनी स्वाभाविक और शुद्ध स्थिति में तभी रहती है जब हम पद्मासन लगाए बैठ जाए। इसलिए सभी यौगिक आसनों में पद्मासन का प्रमुख एवं प्राथमिक स्थान है। जो योगा करते, सुबह के योगा में भी आपने देखा होगा, पहले पद्मासन में बैठ के ओमकार से शुरू करते। पहला प्राणायाम क्या है? ओमकार। ओमकार कोई ध्वनि निकालने का कोई ऐसे नहीं है, ओमकार प्राणायाम है, मुख्य प्राणायाम, प्राणायाम में सभी। और वो सबसे पहले पद्मासन, पद्मासन लगते नहीं है वो अलग बात है। चर्बी चढ़ गई है, जकड़ गए है सब स्नायु तंत्र, अच्छे से योगा करना रोज खुल जाता है, ज्यादा दिन नहीं लगता, आठ दस दिन बारह दिन भी ठीक ठाक। भोजन, अच्छा भोजन पेट में डालते और थोड़ा सा एक्सरसाइज, वो आसन अगर ठीक से कर, वो सारा फ्लेक्सिबिलिटी है, उतना तो क्षमता हमारे अंदर। हमारा शरीर ऐसे फ्लेक्सिबल होना चाहिए बिल्ली के जैसे। बिल्ली को आप दसवें मंजिल से भी नीचे डाल दो, वो बराबर चार पांव पे खड़ी रहती है, टूटते नहीं है, कभी फ्रैक्चर नहीं होती बिल्ली। ऐसे हमारा शरीर चाहिए।
फ्लेक्सिबल, कहीं से भी गिरे तोड़े मरोड़े वो बराबर रहे, ये योग से होता है। तो पद्मासन जो है यौगिक आसनों में प्रमुख और प्राथमिक प्राथमिक स्थान है, पहला आसन है ये। एक प्रकार से यह योग विद्या का प्रारंभिक पाठ है। आपने देखा पद्म साधना में भी पहले पद्मासन बनाना पड़ता है। यदि आपको आता है पद्मासन तो बात कर रहा हूं मैं, नहीं तो फिर छोड़ देते पद्मासन या अर्ध पद्मासन। अर्ध पद्मासन तो कोई भी कर ले, पद्मासन करके फिर दूसरा बॉडी रोटेशन शुरू होता है। जो 20 आसनों की श्रृंखला है इसमें पद्म साधना में, उसमें पहला आसन पद्मासन ही है, फिर दूसरे आसन शुरू हो जाते हैं। तो एक प्रकार से यह योग विद्या का प्रारंभिक पाठ है, सभी प्रकार की सिद्धियों के लिए बुनियादी आवश्यकता भी है। पद्मासन के सिद्ध होने पर ही भगवती का साक्षात्कार होता है, जिससे सब कुछ पाया जाता है वही पद्म, और इस पद्म को प्राप्त कराने वाली देवी पद्मासना है, वही भगवती है। इस श्लोक का अंतिम नाम है, नाम है पद्मनाभ सहोदरी। कहा जाता है कि भगवान विष्णु की नाभि से एक कमल या पद्म निकलता है, जिसके ऊपर सृष्टिकर्ता ब्रह्मा अपने चार मुखों से चारों तरफ दृष्टि फैलाए बैठते हैं। इसीलिए भगवान विष्णु को पद्मनाभ कहा जाता है, जिसकी बहन या सहोदरी मां ललिता है। सहोदरी किसको बोलते हैं? बहन को, क्योंकि एक ही गर्भ से आते हैं ना। इसका मतलब यह है कि सृष्टि कमल के मूल में स्थित भगवान विष्णु का जो उद्गम स्थान है वही भगवती ललिता का भी है। आनंद आनंद ही दोनों का उद्गम स्थान है। आनंद ही ब्रह्म है, वही ब्राह्मी भी है। आनंद आनंद ही विष्णु है और वही वैष्णवी भी है। आनंद ही शंकर है और वही शंकरी भी है। वह यह सारा संसार इसी आनंदमयी की आनंद लीला है, जिसका वर्णन अभी अगले श्लोक में किया जाता है। 66 उन्मेष निमिषोत्पन्न विपन्न भुवनावलिः सहस्र शीर्ष वदना सहस्राक्षी सहस्रपात। परमेश्वरी आंखें खोलती है तो सारा संसार उत्पन्न होता है, और वह आंखें बंद कर लेती है तो सारी सृष्टि तिरोहित और लुप्त हो जाती है। हमको कितना बड़ा लगता है ये समय। परमेश्वरी का एक बार आंख पलक झपकना माने सृष्टि का निर्माण और खत्म, माने करोड़ों करोड़ों वर्ष उनके एक पलक झपकने में लगता है। इसका आप अंदाजा लगाओ उनका रूप कितना होगा, माने ऊपर से नीचे आंखें बंद होने के लिए और खोलने के लिए कितना समय लगता है उनको, उतना आकार भी तो बड़ा रहना चाहिए।
तो वर्णन क्या है? सिर्फ़ पलक झपकते और खोलने से सृष्टि का निर्माण और अंत होता है। तो परमेश्वरी आँखें खोलती है तो सारा संसार उत्पन्न होता है और वह आँखें बंद कर लेती है तो सारी सृष्टि तिरोहित और लुप्त हो जाती है। पाणिनि का एक सूत्र है। पाणिनि आपको पता है जिन्होंने व्याकरण दिया है संस्कृत का, इस संसार में व्याकरण सबसे पहले पाणिनि लिखा है। उन्होंने एक सूत्र दिया है, अदर्शनम लोपः। मीनिंग क्या होता है इसका? दिखाई नहीं देना ही लुप्त होना है। जिस जो चीज़ दिखाई नहीं देती है उसका होना न होना बराबर है, लेकिन यहाँ पर लौकिक और अलौकिक दृष्टि में थोड़ा सा अंतर है। लौकिक दृष्टि से जो चीज़ दृश्य नहीं है वह पारलौकिक दृष्टि से दृश्य हो सकती है। परमेश्वरी की दृष्टि पार्थिव दृष्टि से भिन्न है, जिस पर उनकी दृष्टि पड़ती है वह अस्तित्व में आ जाता है, वह न होते हुए भी होता है। इसके विपरीत जिस पर उनकी दृष्टि नहीं पड़ती है वह होते हुए भी नहीं होता है। वास्तव में लौकिक दृष्टि से जो दृश्य है वह नश्य है, नाश है, वो खत्म होने वाला है। अविनाशी, अव्यय और अक्षय तत्व दृष्टि गोचर नहीं होता है। उसका दर्शन प्राप्त करने के लिए अलौकिक दृष्टि चाहिए जो परमेश्वरी की कृपा से ही प्राप्त हो सकती है। परमेश्वरी की यही दृष्टि सारी सृष्टि का आधार है। लौकिक दृष्टि में भी एक विशेष चमत्कार है। खुली आँखों के सामने बाह्य जगत का नश्वर सौंदर्य खुल जाता है और बंद आँखों के सहारे आंतरिक जगत का अलौकिक सौंदर्य खोजा जा सकता है ध्यान के द्वारा। इसीलिए लौकिक लाभ चाहने वाले व्यक्ति बहिर्मुख होते हैं और पारलौकिक श्रेय की भावना से युक्त योगी अंतर्मुख होते हैं, अंतर्मुख बन जाते हैं, ध्यान करते हैं, समाधि लगाते हैं। आँखें दोनों पक्षों के लिए किवाड़ है, दरवाज़ा है। कभी कभी संदेह होता है, डाउट आता है कि हमें दो आँखें क्यों दी गई है। देखने के लिए एक ही आँख काफ़ी थी, वैसे सुनने के लिए एक ही कान काफ़ी होता है, पर दो मिल चुके हैं तो इसके पीछे कोई उद्देश्य होना चाहिए। जब तक आँखें खुली है वे दो है, बंद होने पर दोनों एक बन जाती है और एकाग्र चिंतन की अवस्था में भौहों के बीच ललाट के स्थान पे, यहाँ ललाट के स्थान पर वो मिल जाती है आँखें और विश्राम के समय हृदय की शैया पर आराम से लेट जाती। खुली आँखें द्वैत के चक्कर में फंस जाती है और बंद आँखें अद्वैत के आनंद में लीन हो जाती है। जब लौकिक उन्मेष और निमेष में सृष्टि और प्रलय के घटित होने में इतना चमत्कार है, तो परमेश्वरी के अलौकिक नेत्रों के उन्मेष और निमेष में सृष्टि और प्रलय के घटित होने में कोई आश्चर्य नहीं है। जगदीश्वरी का नेत्रोन्मिलन ही सृष्टि है और उनका निमिलन ही प्रलय है।
वास्तव में वह केवल अपनी ही आँखों से नहीं देखती है, बल्कि सबकी आँखों से देखती है, सबकी तरफ से, सबके लिए और सबके साथ देखती है। इसलिए वह सहस्राक्षी, वह अकेली नहीं चलती, सबके साथ चलती है, सबको साथ लेकर चलती है और सबके पैरों से चलती है, इसलिए वह सहस्रपात है। सहस्रपाद भी उनका एक नाम है। संसार में जितने चेहरे हैं, जितने दिल और दिमाग है, जितने हाथ और पैर है, जितने नेत्र और कान है, जितने रंग और रूप है, सब उन्हीं के हैं। इसलिए वह सहस्र शीर्ष वदना, हजारों सिर और हजारों मुख वाली है। इस श्लोक की दूसरी पंक्ति में सहस्र शीर्ष वदना सहस्राक्षी सहस्रपाद से श्री विष्णु सहस्र नाम की एक पंक्ति सहस्र मूर्धा विश्वात्मा सहस्राक्ष सहस्रपाद मिलाकर देखने से पता चलता है कि भगवान और भगवती की रूप कल्पना में कितना साम्य है। दोनों एक ही तत्व के दो पहलू है, एक दूसरे के पूरक और एक दूसरे के प्रेरक है, एक ही सिक्के के दो बाजू है। संसार की सृष्टि ही नहीं बल्कि उसका नियमन, निगमन और विधायन भी परमेश्वरी के संकेत मात्र से संपन्न हो जाता है। यही बात अब सहस्त्र नाम का अगला श्लोक 67 नंबर। आ ब्रह्म कीट जननी वर्णाश्रम विधायिनी निजाज्ञारूप निगमा पुण्या पुण्य फल प्रदा। छोटे से छोटे कीड़े से लेकर सारे ब्रह्मांड और ब्रह्मांड के सृष्टा ब्रह्मा तक की सारी सृष्टि परमेश्वरी की उद्भावना है। जगत जननी की सृष्टि में जड़ चेतन, स्थावर जंगम, पशु पक्षी, स्त्री पुरुष, छोटे बड़े सबका समान महत्व है। चींटी से लेकर सम्राट तक माँ सबको प्यार से देखती है, सबके भले बुरे का ख्याल करती है और सुख दुख में सबको सहारा देती है। केवल लौकिक सुख का ही नहीं, पारलौकिक परम कल्याण का भी वह उचित विधान बनाती है, जिससे सभी प्रकार के लोग एक निश्चित व्यवस्था के द्वारा निश्रेयस के अधिकारी बन सकते हैं। आध्यात्मिक साधना में साधक जितना आगे बढ़ पाता है, उतना ही उसका चेहरा ओज और तेज से चमक उठता है। तो हमारे जो भी देखो, कई आपको ऐसे शिक्षक दिखेंगे, कई गुरुदेव के जो भक्तगणों में साधना जिनकी है, आप उनके चेहरे देखो, एक अलग ओज आपको, अलग तेज उसमें दिखेगा। ओज और तेज गोरे रंग से संबंधित नहीं है। ये मूर्खता कभी नहीं करना कि गोरा है मतलब तेजस्वी, पागलपन है ये। कम बुद्धि के लोग ये सोचते हैं, अंग्रेजों का संस्कार। ओज और तेज एक अलग ही चीज है, अलग ही चीज, उसका प्रेजेंस ही विशेष बन जाता है।
मन की निर्मलता चेहरे पर स्पष्ट झलकती है। ओज तेज माने क्या? जो मन निर्मल हो गया, हृदय की अंतरात्मा निर्मल अंतरात्मा वो चेहरे पे स्पष्ट झलकता है। यही वास्तविक वर्ण व्यवस्था है जो आध्यात्मिक विकास को सुव्यवस्थित और सुसंबद्ध करती है। इस व्यवस्था में साधक जितना पहुँचा हुआ होता है उतना ही वह विनम्र और विवेकशील बनता है और दूसरों को भी अपने साथ ले चलने का प्रयास करता है। मेरा विकास हुआ है तो औरों का भी होना चाहिए इस मार्ग में, ये बुद्धि आती है। ये ऐसे नहीं होता है कि अरे मैं तो आगे पहुँच गया, बाकी तो रहे, मुझे क्या करना है, ये भावना नहीं आती। सच में जो इसमें आगे गया है उसको तो यही भाव उठता है कि मेरे साथ अन्य लोग भी उस तत्व तक पहुँचे। क्या कारण है गुरुदेव इतना मेहनत कर रहे, बैठे बैठे सारा उनके पास सब अवेलेबल है, और इतना दुनिया भर में इतना ट्रैवल करके, इतना मेहनत, इतना कष्ट उठा रहे, किसके लिए उठा रहे? हम लोगों के लिए, कि कोई छूट न पाए। अब फिर भी अगर लोग उसका उपयोग नहीं कर सकते तो वो तो उनका अपना भाग्य है, लेकिन वो तो सब तक पहुँच रहे हैं, दुनिया के कोने कोने तक पहुँच रहे हैं, सबको वही अनुभूति देना चाहते। तो जिसका मन निर्मल है, अंतःकरण निर्मल है, शुद्ध है, वो दूसरों को भी अपने साथ ही वहाँ तक पहुंचाएगा, पहुँचाने की चेष्टा करेगा, प्रयास करेगा और विनम्र रहता है। शुद्ध ज्ञान कभी भी अहंकार को नहीं लेके आता। अहंकार आना मतलब अभी तक ज्ञान में बने नहीं, वो तो सब नकली ज्ञान है। अहंकार नष्ट हो जाता है ज्ञान के आगे, विनम्र हो जाता है व्यक्ति, विवेकशील हो जाता है। सामाजिक वर्ण व्यवस्था की तरह इसमें ऊंच नीच का बाहरी भेदभाव नहीं होता, बल्कि सबको एक ही मूल वर्ण के विकीर्ण और प्रकीर्ण रूप रूपांतर समाज समझने का सात्विक प्रयास प्रबल होता है। वास्तव में यह सारी दुनिया जो रंग बिरंगी शोभा से बहुरूपी और बहुरंगी दिखाई देती है, एक ही प्रधान वर्ण शुक्र तारा या शुक्र कांति, सूर्य कांति की तरह स्वच्छ और श्वेत वर्ण पर आधारित है। वही सफेद रंग दृष्टि भेद और पात्र भेद से सतरंगी शोभा का प्रदर्शन करता है। प्रदर्शन भौतिक है जबकि दर्शन तात्विक है।
समझ रहे? प्रदर्शन भौतिक है, दर्शन तात्विक है। एक ही वर्ण को अनेक वर्णों में विकीर्ण कर फिर अनेक वर्णों को एक ही वर्ण में समाने वाली हिरण्य वर्णा हरिणी भौतिक और आध्यात्मिक जगत में सनातन वर्ण व्यवस्था को संचालित करती है, ताकि सबका समन्वित और क्रमबद्ध विकास हो और अंधकार से आलोक की ओर लोक यात्रा बराबर चलती रहे। इसी प्रकार आश्रम व्यवस्था का भी संचालन देवी के द्वारा संपन्न होता है। बाल्य, यौवन, वार्धक्य वार्धक्य माने बुढ़ापा आदि शारीरिक अवस्थाओं के अनुसार व्यक्ति को ब्रह्मचर्य, गार्हस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास के नियमों का पालन करना पड़ता है। चार आश्रम होते हैं जीवन में। 25 साल तक ब्रह्मचर्य, 25 से 50 गृहस्थ, 25 से 50 से 75 वानप्रस्थ और 75 से आगे संन्यास। कुछ कुछ लोग ऐसे कि बीच के दो आश्रम स्किप हो जाते, सीधा प्रमोशन, ब्रह्मचर्य से सीधा संन्यास में, गृहस्थ और वानप्रस्थ उनके लिए स्किप हो जाता है। शरीरधारियों को इस नियम पालन में सहयोग देने के उद्देश्य से शरीर के विकास की एक निश्चित और प्राकृतिक व्यवस्था बनी हुई है। यही परमेश्वरी द्वारा प्रवर्तित विधि विधान है। इस प्राकृतिक विधि विधान को समझकर जो प्रत्येक अवस्था में उसके लिए उपयुक्त आश्रम सुख का अनुभव करता है, उसका जीवन चरितार्थ बन जाता है और उसकी साधना भी सफल बन जाती है। प्रकृति की प्रत्येक घटना परमेश्वरी की आज्ञा का, आज्ञा की ही घोषणा है। वसंत, ग्रीष्म, वर्षा आदि ऋतुओं का आवर्तन, दिन की गतिशीलता और रात की शीतलता, बचपन का भोलापन और यौवन की मादकता, पृथ्वी की उर्वरता, जल की निर्मलता, आग की उज्ज्वलता, हवा की सुरभिलता और आकाश की व्यापकता, शब्द की स्पृहणीयता, स्पर्श की रोमांचकता, रूप की रमणीयता, रस की आस्वाद्यता और गंध की मोहकता, ये सब प्राकृतिक घटनाएं पांच भौतिक प्राणी को कर्मण्यता की ओर निरंतर प्रदान करती है और मन बुद्धि आदि अंतःकरण आत्मा का आलोक देखने के लिए आंतरिक आमंत्रण देते हैं। ये सब परमेश्वरी की आज्ञा की अनकही व्याख्याएं हैं। इन भौतिक घटनाओं से जो आध्यात्मिक तत्व निगमित होता है वही वेद, वेदांग और वेदांत का रूप धारण करता है। प्रत्येक प्राणी इस दैवी नगर निगम का नागरिक है। देवी की आज्ञा ही देवनगर का निगम है, इसलिए उनको निजाज्ञा रूप निगमा कहा गया है।
नागरिक होने के नाते कुछ अधिकार भी मिलते हैं और कुछ कर्तव्य भी निभाने पड़ते हैं। जिसकी जैसी करनी होती है उसको वैसी भरनी पड़ती है। इसका भी फैसला विश्व जननी करती है। जो अच्छा काम करता है उसको अच्छा फल मिलता है और जो गलत काम करता है उसे उसी के अनुरूप फल मिलता है। कौन सा कार्य अच्छा है या पुण्य है और कौन सा बुरा या अपुण्य पाप है, इसका निर्णय प्रत्येक प्राणी के अंतरंग में बैठी रंगनायकी करती है। जो काम करने में अंतरंग प्रसन्न होता है और दूसरों की भी प्रसन्नता का कारण बनता है, वही पुण्य है। अंतरंग में प्रसन्नता जिस कार्य से आ रही है आपकी और दूसरों को भी प्रसन्नता मिल रही है, वो सब पुण्य में गिने जाते हैं। जो काम आंतरिक शांति में बाधा पहुंचाता है और दूसरों को उत्तेजित करता है, वही पाप है। इस प्रकार पाप और पुण्य का निर्णय प्रत्येक व्यक्ति अपने अंतरतम की आवाज सुनकर कर सकता है। यही देवी का दिव्य निर्णय है। परमेश्वरी पाप और पुण्य का फल अवश्य देती है, पर यह हमारे संकल्प और आचरण के बल पर ही मिलता है। इसलिए देवी से हमेशा प्रार्थना करनी चाहिए कि हमारा संकल्प शुभ हो और आचरण अमलिन हो। दूसरे शब्दों में हमें अपने मन को बार बार समझाना है कि हमें अपने अंतःकरण की आवाज के विरुद्ध कुछ नहीं करना चाहिए। संकल्प को सात्विक और आचरण को निर्मल बनाने में ज्ञान और विवेक का बहुत ही बड़ा हाथ होता है। अच्छे से अच्छे जानकार होकर भी लोग गलत काम कर सकते हैं और यह भी देखा जाता है कि अनजान, अनपढ़ और अबोध व्यक्ति भी आचरण में शुद्ध और सात्विक होता है। वो इसमें आता है ना सप्तशती में, ज्ञानिनामपि चेतांसि देवी भगवती हि सा बलादाकृष्य मोहाय महामाया प्रयच्छति। ज्ञानी नामपि, जो ज्ञानी लोग हैं, अति ऊंचे ऊंचाई पे जो पहुंच चुके ऐसे ज्ञानियों के चेत चेत ऐसे मन को, मति को भी देवी हर शक्ति है। देवी भगवती ही सा बलादाकृष्य, बल से वो आकृष्ट करके उसको माया, महामाया प्रयच्छति। माने ज्ञानी से भी गलत आचरण हो सकता है, बहुत संभल के रहना चाहिए। इसलिए निगम आगम आदि की जानकारी मात्र से कोई प्रयोजन नहीं है। निगम माने वेद।
अपनी सारी विद्वत्ता को श्री माता के श्री चरणों की धूली के समान समझकर उन्हीं चरणों की शरण में जाने में ही ज्ञान की सार्थकता है। जो भी ज्ञान प्राप्त होते रहता है जीवन में, वो अहंकार न चढ़े, वो सब चरणों में समर्पित करते जाइए गुरु की, देवी की। इसी आशय को प्रकट करने वाला अगला श्लोक है, श्रुति सीमंत सिंदूरी कृत पादाब्ज धूलिका सकलागम संदोह शुक्ति संपुट मौक्तिका। ज्ञान की दो शाखाएँ हैं, निगम और आगम, वेद और आगम। वेद शुद्ध ज्ञान, आगम कर्मकांड। वेद के आगम में कर्मकांड भी आता है और रिचुअल्स टेंपल के। वेद के मंत्र भाग को निगम कहा जाता है क्योंकि वह अंत प्रेरणा से प्राप्त या निगमित होता है। इसके विपरीत बाहरी जानकारी और सूझबूझ से जिस आचरण प्रक्रिया को रूपान्वित किया जाता है उसे आगम कहते हैं। ज्ञान की दोनों शाखाएँ परमेश्वरी की अनुकंपा से प्राप्त होती है। इस इसलिए आपने आरती में भी सुना होगा, आगम निगम बखानी तुम शिव पटरानी, ये आरती में आता है उनके। श्रुति के नाम से प्रसिद्ध सारा वैदिक वाङ्मय परमेश्वरी के पदरज से पावन बन जाता है। श्री माता के चरण कमलों का पराग ही श्रुति रमणी की मांग को सिंदूर से अलंकृत कर देता है। इसी प्रकार सारा आगम साहित्य सिपी के समान है, जो परमेश्वरी की पावन भावना उस सिपी को भरने वाला मोती है। सारांश यह है कि वेद, वेदांग, वेदांत, मंत्र, तंत्र, यंत्र, शास्त्र, विज्ञान आदि माँ ललिता की महिमा से ही मान्य बन जाते हैं। दैवी भावना के बिना यह सारा ज्ञान केवल वाक्य ज्ञान ही रह जाता है, जो वाणी की देहली को पार कर आगे नहीं बढ़ पाता, आत्मा के आंगन तक पहुंच नहीं पाता। जब तक ज्ञान को भावना का संबल नहीं मिलता, वह आत्मा के आलोक मार्ग में एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकता। यह भावना भवानी की अनुकंपा के बिना संभव नहीं है। इसलिए वेद वेदांत के उच्च कोटि के विद्वान को भी जो आत्मलाभ नहीं मिल सकता, वह भोली भाली गोप बालाओं को अनायास मिल जाता है। आत्मा आलोक की भाषा को पहचानती है, लोक की नहीं। आज के लिए इतना काफी है। कोई प्रश्न है तो पूछिए। पद्मासन <coughs> बैठने से वैराग्य आता है क्या? ये सब ऐसे सब कोई अर्थ नहीं इन बातों में। आप बैठे होंगे ना पद्मासन में, आया क्या वैराग्य? वैराग्य तो कृपा से आता है। ललिता सहस्रनाम की दीक्षा ली जाती है, या कोई भी पढ़ सकता है? कोई भी पढ़ सकता है, लेकिन ठीक से सीखे, नहीं तो नहीं पढ़ना। बहुत संभल के सीखना चाहिए।
How to master self control and emotions. सजगता से प्रज्ञा जगे, सजग हो जाइए। इंद्रिय निग्रह। आज गुरुदेव बोल रहे थे सुबह हमारे स्वाध्याय शुरू है, शायद आपको पता है, इसलिए टाइम भी चेंज किया, अभी नौ से दस भी गुरुदेव आएँगे, इसलिए हमने आज टाइम आठ से नौ रखा। सुबह भी अभी गुरुदेव हमारा स्वाध्याय ले रहे हैं। गुरुदेव सुबह बोल रहे थे तप करना चाहिए, कंप्लेंट नहीं करना। अगर हमको कोई सुख नहीं मिल रहा है शरीर के स्तर पे, मन के, तो उसको कंप्लेंट के, शिकायत के रूप में नहीं उतरना चाहिए। वो सह लेना, दैवी प्रसाद, गुरु का प्रसाद समझ के ले लेना, उससे काया की सिद्धि आती है। माने काया, शरीर को अगर तप हो रहा है, जानबूझ के एक पाव पे खड़े नहीं रहना, नहीं तो मैंने बोला तब तो आप कल जाएँगे धूप में खड़े हो जाएँगे, वो सब धंधे नहीं करना। जो प्राप्य परिस्थिति है उसमें अगर कठिनाई जा रही है तो उसमें शिकायत नहीं करना ईश्वर को, मुझे ऐसा क्यों, मुझे वैसा क्यों, नहीं। जो भी मिला उसको प्रसाद के रूप में तपो, उसमें तपने से फिर सिद्धियाँ होने लगती, काय काय कायेंद्र सिद्धि, शरीर इंद्रियों की सिद्धि होने लगती। Should we wear gemstones? What is the significance? अगर जरूरी है तो पहनना चाहिए, बिजनेस जैसे नहीं है वो, बहुत जरूरी रहता है, उन्हीं को सजेस्ट करना चाहिए और ओरिजिनल मिलना भी चाहिए। आपको तो उसमें कोई ज्ञान नहीं है, आप कैसे पहचानेंगे ये ओरिजिनल है कि बनाया हुआ है, बड़ा मुश्किल है। अंतरात्मा की आवाज ना सुनने के वजह से बहुत कुछ खोया, इस पछतावे दुख से कैसे बाहर निकले? निकलो, गुरुदेव को समर्पण कर दो, सब गुरु को समर्पण कर दो, सरेंडर करने से सब छूट जाते, वो तो लेने के लिए तैयार है सब, हमारा जितना भूतकाल वो सब लेने के लिए तैयार है। भविष्य काल की चिंता भी मत करो, क्योंकि वो तो बोल रहे भाई मैं हूँ ही आगे, जो वर्तमान है वो आपके हाथ में, उसको सुंदर बनाइए।
Some time life is a play of same conscious. हाँ, सम टाइम नहीं, हमेशा ही। If we can not sit in Padmasana are the benefits less? बैठते आना चाहिए ना। अगर आपके पाँव का ऑपरेशन नहीं हुआ है, कुछ नहीं हुआ है, फिर भी आपके अंदर जड़ता भरी है, तो उसको तो थोड़ा फ्लेक्सिबल करो धीरे धीरे। नुकसान कुछ नहीं है, लेकिन फायदा तो होता ही है किसी भी आसन का। मैं ये नहीं बोल सकता हूँ आपको कि पद्मासन करने से विशेष लाभ नहीं है, लाभ तो होना ही है, कोई भी आसन के लाभ है। हम, हम कैसे हैं निराशावादी, इतनी निराशा भर दी है आपके भीतर बचपन से कि हम नहीं जमता, नहीं हमको तो जमता ही नहीं। कोर्स में आते हैं तब वज्रा, पहली बार वज्रासन में बैठने की कोशिश करते होता नहीं है, पूरे जीवन भर नहीं बैठता आदमी वज्रासन में। इसको बोलते जड़ता, निराशा। ऐसे आदमी के जीवन में क्या सत्य घटित होगा? नहीं बैठ सकते, प्रयास करो, धीरे धीरे आ जाएगा। अस्सी नब्बे साल के बूढ़े व्यक्ति भी योग आसन करते। अब एक केरल की एक महिला है, तमिलनाडु की या केरल की, देख लेना आप, सारे आसन करती हो। प्रत्यंगिरी देवी का स्तोत्रम पढ़ सकते नहीं पढ़ना क्या जरूरत है? बोला है क्या गुरुदेव ने? ज्यादा उग्र है उसमें मत जाइए। कभी कभार मैं तो आपको लगाई देता हूँ माला मंत्र, प्रत्यंगिरा माला मंत्र एक आध दिन सुन लेना चाहिए, वो तो मैं सुना ही देता हूँ। May we get link of link of your all sessions please to to listen. देखते हैं। Please tell what else did Guruji say in Swadhyay. वो सब क्या करेंगे सुन के, इतना बता सकता हूँ कि हमको आज पूछा गुरुदेव ने कैसे हो, सब ठीक है क्या? ब्रह्म चैतन्य कहा हो, सब ठीक है क्या?